Welcome back to another video. तो आज की वीडियो का थंबनेल देख लिया होगा कि आज मैं रीज़न बताऊंगा कि मुझे रिपोर्ट क्यों किया गया था वहाँ से। तो उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ, कुछ लोग कमेंट्स में कह रहे हैं कि तो तेरे जो डॉक्यूमेंट्स थे फेक थे, इसलिए तेरे को डिपोर्ट कर दिया, कुछ कुछ भी बोले जा रहे हैं लोग, ठीक है। तो आज एक्चुअलिटी बता रहा हूँ, रियलिटी जो थी क्या हुआ था। तो एक्चुअल में मैं जहाँ जॉब करता था वो कार वॉशिंग एरिया था, जहाँ पर मुझे जॉब मिली थी। तो जो मेरा फर्स्ट डे था यहाँ पर, मैं सिक्सटीन ऑफ सितंबर को काम पर गया था। मैं रेगुलर जाता था काम पर, कोई दिक्कत नहीं आ रही थी और कोई वो दिक्कत भी नहीं थी कि कोई पुलिस वगैरह आए, ऐसा कुछ नहीं था। पुलिस आती जाती थी, कोई किसी को कुछ नहीं कहता ऐसे, ठीक है। लेकिन ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर को जब मेरे को पकड़ा था, डिटेन किया था, तो उस दिन मेरे को कैसे पकड़ा, रीज़न क्या था उसका, तो आज उस बारे में बात करेंगे हम। तो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर को मैं काम पर जाता हूँ सुबह नौ बजे। तो नौ बजे से दस बजे तक सही चल रहा था और <clears throat> दस बजे क्या होता है कि वहाँ पर रेड पड़ जाती है। तो उसका रीज़न ये था कि वहाँ पर जो काम करते थे वहाँ पर हम टोटल सेवन टू एट लोग थे, ठीक है। उनमें से एक इंडियन था, हैदराबाद से था, वो अच्छा दोस्त था मेरा। लेकिन कुछ और देश से थे जो और लोग थे, जैसे रोमानिया से था, ईरान से था, इराक से थे, ठीक है। तो टोटल सेवन टू एट जो थे हम वहाँ पर काम करते थे। तो इनमें से जो दो बंदे थे, एक रोमानिया से था और एक ईरान से था, वो इलीगल थे पहले से ही और उनको गवर्नमेंट ने असाइलम भी दिया हुआ था। तो असाइलम में क्या होता है, असाइलम में गवर्नमेंट अकोमोडेशन खुद देती है और जो आपका मंथली एक्सपेंडिचर होता है 500 टू 600 पाउंड आपको देती है। जैसे आपको शॉपिंग वगैरह करनी है या कुछ और चीज़ लेना है वो कर सकते हो। उसके अलावा आप जैसे आपका जो ट्रैवलिंग कॉस्ट है वो भी कवर करती है, जो uk गवर्नमेंट होती है वो खुद ही करती है। तो उनकी एक पॉलिसीज़ होती है कि उनकी एक पॉलिसी ये होती है कि आप अगर आपको असाइलम मिला हुआ है तो उसमें आप काम नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो फिर भी वहाँ पर काम कर रहे थे। तो जिस दिन पुलिस आई थी, जैसे ट्वेंटी सेवन्थ को सुबह आई थी दस बजे, तो दस बजे क्या था, वो पुलिस नॉर्मली जा रही थी, मेरा रेगुलर डे था, वैसे ही कोई दिक्कत नहीं है, वैसे ही चल रहा था। मेरा जो काम था वो क्लीन करना था क्लोथ से, ठीक है। और जो वो थे, एक रोमानियन था, एक ईरान वाला जो बंदा था, उनका काम था जेट स्प्रे से क्लीन करना कार को। तो वो कर रहे थे, पुलिस जा रही थी, तो एकदम से वो गाड़ी के पीछे छुप गए थे दोनों बंदे, क्योंकि उन्हें पता था असाइलम मिला हुआ है, काम नहीं कर सकते, उनको पकड़ लिया तो पंगा हो जाएगा। तो उनको डर था कि ये ना हो जाए, तो एकदम से गाड़ी के पीछे छुप गए थे। तो उसकी वजह से जो गाड़ी में पुलिस ऑफिसर्स थे उनमें से एक को डाउट हो गया कि ये ऐसे पीक क्यों कर रहे हैं, ठीक है। वो डाउन गेट डाउन हो गए थे नीचे, तो उसकी वजह से डाउट हो गया था, तो वहाँ पर उसीलिए रेड पड़ गई थी।
तो मेन रीज़न ये था, ठीक है? तो फिर उसके बाद जो पुलिस थी उन्होंने एक स्ट्रैटेजी यूज़ की, तो उनकी जो 2 लेडी इमिग्रेशन ऑफिसर्स थी, वो अपनी कार में बैठ के आई एज़ ए कस्टमर। पुलिस एक बार निकल गई, पता था उनको डाउट हो गया था, वो छुप गए थे। तो उन्होंने स्ट्रैटेजी यूज़ की, वो लेडी ऑफिसर्स थी ना जो, वो गाड़ी में बैठ के आई एज़ ए कस्टमर। तो उन्होंने सोचा कि पुलिस चली गई है, लेकिन उनको पता नहीं था कि वो जो गाड़ी में बैठे हैं वो कस्टमर नहीं, एक्चुअल में इमिग्रेशन ऑफिसर है। तो उन्होंने कार वॉश की, वो मेरे तक आए, आगे मैंने ड्राई क्लीन उनका कर रहा था आगे कपड़े से। तो मैंने उनसे पूछा कि कौन सी क्लीनिंग चाहते हो इनसाइड और आउटसाइड वेल। तो धीरे-धीरे वो बात पे आई कि आप ये कितने में करते हो, ठीक है, आपकी ये सर्विस कितने में है। मुझे नहीं पता था एक्चुअली में, मैं दूसरे एरिया में आगे लगा हुआ था, तो उसके बारे में मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि क्या हो रहा है क्या नहीं है। उन्हीं को पता था, उन्होंने किया था। और एक दो दोस्त दोस्त था ना हैदराबाद वाला, वो उनके पास में ही काम कर रहा था, उसको भी पता था सब। उसने मेरे को नहीं बताया एक बार, तो बाद में बताया था जब हम डिटेन हुए थे तो कि भाई ऑफिसर्स को ये पता लग गई थी ये बात, उसने सारी मेरे को डिटेल बताई, ठीक है। क्यों भाग भी नहीं सकते इतने में, तो पुलिस ने फिर वहाँ से घेर भी लिया था चारों तरफ से। तो वो जो रोमानिया वाला था और एक जो ईरान वाला था, वो अपनी टी शर्ट निकाल करके भागने लग गया, तो उसको पकड़ लिया, क्योंकि चारों तरफ से बंद था, वो एक साइड से ओपन था उस साइड से, तो उसको पकड़ लिया। फिर सभी जो सारे जो वर्कर्स थे वहाँ पर उनसे पूछताछ वगैरह करने लगे, वो डॉक्यूमेंट्स के बारे में पूछने लगे। सभी के जैसे कुछ एक उन दो के डॉक्यूमेंट्स थे ही नहीं, ज़ाहिर-सी बात है इलीगल थे, तो औरों ने डॉक्यूमेंट्स दो ने डॉक्यूमेंट्स दिखा दिए थे और फिर हम पे बारी आती है, एक जो हैदराबाद वाला था और एक मेरे पे। तो उसमें क्या होता है, उन्होंने मेरी डॉक्यूमेंटेशन चेक की, मैंने मेरा पासपोर्ट दिखा दिया। मेरा पासपोर्ट मेरे पास ही था उस टाइम, क्योंकि मैं जो 27 से पहले जो लास्ट डे था मैं यूनिवर्सिटी विज़िट किया था और वो मेरे बैग में ही था, और बैग में मैं खाना वगैरह लेकर के काम पर जाता था, तो वो मेरे पास में था। तो उनको मैंने दिखा दिया ये ये है, मैं तो 20 आवर्स पर वीक काम करता हूँ, मैंने उनको बता दिया। तो वो उन्होंने नहीं माना, जो लेडी ऑफिसर्स थी उनको काफ़ी डाउट हुआ मेरे पर। एक जो लेडी ऑफिसर्स थी उस उसको जो बहुत ज़्यादा डाउट था मेरे के ऊपर, तो उसने अपने एक जो कलीग थे, वो वर्कर था जो पुलिस ऑफिसर था, उसको बार-बार कह रही थी कि मेरे से क्वेश्चनिंग ज़्यादा से ज़्यादा करें। तो उन्होंने 7 से 8 बार मेरे को बार-बार बुलाया और मेरे से क्वेश्चनिंग वगैरह की कि आप कितने घंटे काम करते हो। बार-बार यही क्वेश्चन आपके माइंड में वो करेंगे रिपीट, ठीक है। तो मैंने फिर वही, मैं अपनी ज़ुबान पर था कि मैंने 20 आवर्स ही काम किया है, ज़्यादा एक्स एक्सटेंड नहीं किया इस चीज़ को, क्योंकि मुझे भी पता है ये नहीं कर सकते। तो नहीं माने वो, ठीक है। तो उन्होंने मेरा बीआरपी कार्ड चेक किया सबसे पहले, तो उस पर काम था नहीं। क्यों? क्योंकि मैं कैश इन हैंड पर काम करता था। एक तो उन वहाँ से उनको डाउट हो गया ज़्यादा, ठीक है। दूसरा आप सोच रहे हो कि अगर कैश इन हैंड काम करता है तो कैसे पता चला।
तो लिमिट कैसे पता चले कि ट्वेंटी आवर्स से एक्सीड लिमिट। तो जहाँ पर काम करता हूँ वहाँ पर कैमरे भी लगे हुए थे, तो मेरे को ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ था, वन वीक हुआ था लगे को, ठीक है। तो उन्होंने कैमरा चेक कर लिया वहाँ पर, तो सारी लिस्ट उनके पास ऑलरेडी आ गई थी। लास्ट फाइनल बार उन्होंने मेरे से पूछा कि आप कितने घंटे काम करते हो, मैंने वही बताया कि मैं just twenty hours per week काम करता हूँ यहाँ पर। तो उन्होंने सारा उनके पास ऑलरेडी सब कुछ था, वो they were just checking me कि ये लाई कर रहा है, ठीक है। तो उनको फाइनली पता चल गया था कि मैंने ट्वेंटी आवर नहीं मोर देन ट्वेंटी आवर किया है। तो लास्ट में फिर उन्होंने पूछा कि क्यों किया आपने ये सब, तो मैंने बता दिया कि जस्ट ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर को मैंने एक दिन ओवरवर्क किया था, ठीक है। वो टेन, टेन आवर मोर हो गया था मेरे से, दस घंटे फालतू काम कर रखा था मैंने। ट्वेंटी फोर्थ को एक्चुअली में मेरे को रेंट देना था, ठीक है। मैं बाईस अगस्त को गया था और बाईस सितंबर को मेरे को देना था रेंट, लेकिन ऑलरेडी लेट हो चुका था मैं। तो ट्वेंटी फोर्थ को मेरे को अपना रेंट देना था, इसलिए मैंने वहाँ पर ओवरवर्क किया था, तो उनको भी ये चीज़ पता लगी, ठीक है। तो उन्होंने मेरा वीज़ा जो था वहीं पर कैंसिल कर दिया था। उन्होंने एक तो ये कहा you lied to us, कि आपने हमसे झूठ बोला, ठीक है, आप ट्वेंटी आवर कह रहे थे। डेफिनेटली बोलना था, क्योंकि अगर कुछ करना है, बचना है तो बोलना पड़ता है एक्चुअल में, ठीक है। तो उस दिन फिर मेरे को डिटेन कर लिया था उन्होंने ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर को, और जो साथ वाला दोस्त था जो हैदराबाद से था उसको भी डिटेन कर लिया था। साथ में ही गए थे हम, इकट्ठे लेके गए थे, एक ही वैन के अंदर लेके गए थे हमको। <clears throat> तो उसका भी ज़्यादा कुछ नहीं था, उसका वो मास्टर्स पे आया था, उसका भी थोड़ा ही रह गया था, ठीक है। तब सेमेस्टर भी थोड़ा ही रह गया था, उसका भी होने वाला था मास्टर्स, लेकिन वो भी चला गया अब। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो डिटेन सेंटर में होता है वहाँ पर क्या प्रोसेसिंग होती है, मतलब आपको लॉयर मिलता है या नहीं मिलता। वहाँ पर बहुत लंबी प्रोसेस है, क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, वहाँ पर ट्वेंटी डेज़ रहा हूँ मैं, ठीक है। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर से मैं नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर तक डिटेन सेंटर में रहा था, तो ट्वेंटी डेज़ हो गए हैं, twenty more than twenty days हो गए। तो ये बहुत लॉन्ग प्रोसेस है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको अब लेकर के चलूँगा। ये जो वीडियो है थ्री पार्ट में डिवाइड होगी, जो लास्ट पार्ट है वो, अ, विद इन वन वीक में मैं अपलोड कर दूंगा। तो उसमें क्या है, मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा, क्योंकि अब जो वीडियो है वो लेंदी हो जाएगी काफ़ी, ऑलरेडी टेन मिनट की हो गई है, तो वो बताऊंगा तो more than half an hour की हो जाएगी। तो बहुत बहुत लंबी डिटेल है उसके अंदर, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताता हूँ कि डिटेन सेंटर में पहुँचने के बाद वहाँ पर आपकी प्रोसेस कैसे स्टार्ट करते हैं deportation की वो, ठीक है। और आपको और क्या-क्या मतलब वहाँ पर आपको रिक्वायरमेंट्स होती है किन चीज़ों की, सब कुछ डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में मैं अपलोड कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।